स्वागत है आपका हमारे चैनल पर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश की नई सहायक सिछक भरती के बारे में यहाँ पर इस बार कुल मिलाके लगबग 79,000 यह भरती आ रही है तो यहाँ पर इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसका आवेदन कब से सुरू होगा तथा एकजाम डेट कब है आवेदन का अंतिम तिथिक कब होगा तथा इसमें क्या बड़े परिवर्तन किये गए हैं तो चलिए जादे जानकारी के लिए आगे बढ़ते हैं सब्सक्राइब करिए इस्टेडी फर जाफ चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए तो बात करें डेट की तो यह फारम भरना शुरू होगा 6 दिसंबर से और इस करांतिम डेट है 12 दिसंबर 12 दिसंबर तक ही आप इसके फीस का पेमेंट और 12 दिसंबर तक ही आप इसे कंप्लीट कर सकते हैं बात करें एकजाम की तो यह एकजाम होगा 6 जनौरी को और इसके लिए एडमिट कार एक हपते पहले यानि की जनौरी में ही मिलेगा एंसर की बहुत जल्दी दे दी जाएगी और इसका रिजल्ट आएगा 22 जनौरी 2019 को मतलब की 14 दिनों में सब कुछ पर करिया कंप्लीट करने की कोशिस की जा रही है देखना होगा कि आयोग इसमें कहां तक सफल रह पाता है तो अगर आप इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आपको पेपर कटिंग का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्किप्सन में मिलेगा यहाँ पर हेटिंग देख पा रहे होंगे कि 79,000 सिचकों की भरती के लिए 6 से भरे फारम परिच्छा 6 जनौरी को तो यहाँ पर यही दिया गया है कि विग्यापन 5 दिसंबर को आएगा आवेदन 20 दिसंबर तक कर पाएंगे और परिडाम आएगा 22 जनौरी को रही बाद चेंज की तो यहाँ पर यह चेंज किया गया है कि यह परिच्छा बहु भी कलपी होगी और पहले से कट अपने धारित नहीं होगा अब यहाँ पर आपको OMR मिलेगा उत्तर पुष्टिका नहीं मिलेगी तो सरकार इसलिए चेंज कर रही है ताकि रिजल्ट देने में असानी हो तो जादे जानकारी के लिए आपे पेपर कटिंग पढ़ सकते हैं यह पेपर कटिंग है अमर उजाला की इसका भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और सारी जानकारियों के लिए लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो वहाँ से अब जाके बड़े ही असानी से इसके बारे में ज़्यादा जानकारी ले पाएंगे आज की इस वीडियो में इतना ही थैंक यू